नमस्कार दोस्तो मैं mislinae स्मास्टर फिर से हाजीरूं DAVID अपने एक नए वीडियो संजीन दोस्तों मेरे चानल कभी तक सब्सक्राइब नहीं कियाो सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देख सकें दोस्तों ये डिपार्टमेंट पोस्ट का एक नया ओडर आया है ये एक्चली गुजरात सरकल ने इसू किया है ये आज के ही ओडर है 22 मार्च 2020 का ओडर है ये जो कुरोना वायरस जो फैला है कोविड-19 उसके स्प्र सब सरकल ऐसे कुछ ओडर जारी करेंगे इसमें दिया गया है कि जैसे कि सारे ट्रेंज वह 31 मार्च तक कैंसिल हो चुके बहुत सरे फ्लाइट वी कैंसिल है और वह कुछे स्टेट में लॉकडाउन है चल रहा है तो उसके कारान यहां के गुजरात में जितने आरे में सेट चलते हैं उनको भी 31 मार्च तक लॉक्डाउन कर दिया गया मतलब छुट्टी कर दिया गया इस बंद रहेगा इसके लावाँ स्पेशल टीम है जो मीटप करेंगा वांस और दो बार एक बार हपते में सिर्फ यह चेक करने के लिए कि एयरपोर्ट रेलवे कोई बैग है तो चुट्टी दिया गया है उसके अलवाँ BNPL, MMS, NSH, CRC या पार्सल अब या और ICH जो है उनको भी 31 मार्च तक के लिए क्लोज किया गया है HO और Delivery Office, MDG और Delivery Offices जो भी है वो मंड़े को एक बार खुलेगा और जितने लेटर उनके पास spending परें है वो deliver हो जाए उसके बाद उसको भी बंद कर दिया जाएगा Other routing work will be continue with the minimum staff और उनके जो routing work है HO, MDG और Delivery Office के वो कम से कम staff पे चलाये जाएंगे और मंड़े को जो delivery उनके पास spending later होंगा उसका delivery को confirm कर लिया जाएगा कि deliver हो या नहीं From Tuesday, 21st March 2020, only HO, MDG will function with skeleton staff जो 24 मार्च से जो होगा HO, MDG office है वो ही minimum staff से चलाये जाएंगे Branch offices में भी promoted digital transaction and function in emergency of cash transactions, a special requirement of cash can be obtained View जो होगा और digital transaction को promote करने का कोशिस करेंगा और emergency cash transaction होगा वियो से इसके अलावा जो circle office, regional office, division office है उनको भी एक control room सेट किया जाएगा Emergency situation को handle करने के लिए या फिर 50% staff के साथ उसको चलाया जाएगा CS DPSD जो होगा 31 मार्च तक function नहीं करेंगा मतलब बंद रहेंगे इसके लोगा MMS आमदाबाद विली functional with MMS trips for emergency of cash or mails Security staff जो होंगे जो भी security staff है उन लोग का duty continue रहेगा उन लोग अपने duty continue करेंगे GM finance जो होगा उसको भी pension जो pension जो है उनके पैसे के लिए या फिर employee जो है उनके salary का 30 मार्च को credit हो इस बात के लिए insure कर रहाना है इसके लिए जो भी सब IQ या holiday home होते है पोस्टल को सब भी बंद कर दिये गया है आधार ओवर्क जो पोस्टल में होता है उसको भी 31 मार्च तक सब्सक्राइब किया गया है कुछ और भी सर्विसेज है जो casual लेवर या DRM है उनको भी treated on duty किया जा रहा है जैसे कि अगर office बंद हो रहा है तो casual लेवर है उनको भी salary दिया जाएगा DRM जो है उनको भी salary मिलेगा उनको भी यह नहीं कि वो ड्यूटी पर नहीं है तो salary काट लो ऐसा नहीं होगा उनको भी salary काउंट किया जाएगा पोस्ट आफिसेज में यूज़ thermal scanning for customers पोस्ट आफिसेज जो खूले रहेंगे वहां पर thermal scanning के लिए हुआ है कि customers जोएंगे उनकी thermal scanning ताकि उसे fever का पता चल पा है जो भी corona से पिरित होँगे उनका पता चलेगा अगर उनकी thermal scanning होने से all delivery staff counter-staff may be provided with mask hand sanitizer जो भी delivery staff है या counter staff है उनको mask, hand sanitizer और साबुन देने के लिए बोला गया है डिसिंफेक्षन का भी post office में regular disinfection करने का email office जो है उनको भी order दिया गया है ये गुजरात सरकल का order है अभी बाकी सरकल का order आना बाकी है हो सकता है आद संडे के करन ना आए नहीं कल तक देखना होगा कि बाकी सरकल का क्या order आता है गुजरात सरकल ने maximum post office और anonymous office को close करने का निन लिया 31 मार्च तक तो ये post office के staff जो है उनके लिए बहुत important था पोस्ट office का क्या होगा नहीं गुजरात सरकल ने जारी किया है तक वेट करें बाकी सरकल का भी हो सकता है कुछ वैसा order है तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों मिलते हैं फिर अपने अगले वीडियो में धन्यबाद दोस्तों